ये तस्वीरें जो आप देख रहे हैं वो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के संसदीय क्षेत्र वाराणसी की है। मॉनसून आने के बाद एक तरफ जहां देश के कई हिस्सों में बारिश हो रही है तो दूसरी ओर बनारस में पहली बारिश ने ही स्मार्ट सिटी के होने वाले दावे को धो दिया है। हर तरफ बनारस में पहली ही बारिश में पानी का जल जमाव ही नजर आ रहा है। चाहे वह अंधरा पुल हो, फिर दशाश्वमेध घाट को जाती हुई गोदौलिया चौराहा की सड़क हो या बेनिया बाग, मैदागिन चौराहा और सिगरा इलाका हो या फिर कामाक्षा का इलाका हो, हर तरफ पानी ही पानी नजर आ रहा है। दरअसल बनारस को स्मार्ट सिटी बनाने के लिए बीते कई सालों से कवायद हो रही है। उसमें सबसे बड़ी समस्या ड्रेनेज सिस्टम को ठीक करने के लिए प्रशासन लगा हुआ है, लेकिन इस बार ने सभी वादों की पोल खोलकर रख दी है। आपको बता दें कि बनारस में गुरुवार को 24 घंटे में इतिहास की सबसे अधिक बारिश दर्ज की गई। कल पूरे दिन में 404 मिलीमीटर बारिश हुई है। News desk.